तो दोस्तों मैं इस वीडियो की स्टार्टिंग के अंदर मैं स्टार्ट करना चाहूँगा एक बॉडी बिल्डर के बारे में जिनकी अभी रिसेंटली डेथ हो गई है। उनका नाम है bostin loyd. और अगर आप लोगों में से कई लोग नहीं जानते हो तो ये काफ़ी ज़्यादा एक फेमस ऑनलाइन बॉडी बिल्डर के नाम से भी जाने जाते थे और एक काफ़ी ज़्यादा पोलराइजिंग बॉडी बिल्डर थे ये। सिर्फ उनतीस साल की इनकी उम्र थी दोस्तों। और अगर आप लोग इन डेप्थ रीज़न जानना चाहते हो कि एग्जैक्टली इनकी डेथ क्यों हुई थी, तो दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगा कि आप ऑल अबाउट ओलंपिया वाला चैनल आप लोग चेकआउट कर सकते हो, या फिर मोर प्लेट्स मोर डेट्स जो कि डायरेक्ट का चैनल है वो भी आप लोग चेकआउट कर सकते हो। और बाकी इनकी किडनी फेलियर रीज़न बताया जा रहा है इनकी डेथ का। तो मैं कहना चाहूँगा RIP Bostin Loyd. तो चलिए दोस्तों हम लोग इस वीडियो की तरफ बढ़ते हैं और मैं काफ़ी सारी अपडेट्स लेकर आया हूँ बॉडी बिल्डिंग की दुनिया से जो कि मैं आप सभी लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। तो पहली हम लोग अपडेट की तरफ बढ़ते हैं जो कि आ रही है sagar katurde की तरफ से। और दोस्तों sagar katurde सुनने में आया दोस्तों कि जीत चुके हैं navi mumbai shree, जो कि हमारा मुंबई के अंदर बॉडी बिल्डिंग कॉन्टेस्ट होता है, और उस कॉन्टेस्ट के अंदर इनकी फर्स्ट प्लेसिंग आई है। अब दोस्तों हमको ऑफिशियल वीडियोस नहीं मेरे को इसकी मिल पाई, बस मेरे को फोटोज़ ही मिल पाई है इस कॉन्टेस्ट की, और मेरे को बैक स्टेज वीडियो मिल पाई है इनकी, जिसके अंदर की sagar katurde जैसे कि आप देख सकते हो कि अपना टैन लगा रहे हैं। और बाकी दोस्तों यही न्यूज़ आ रही है कि sagar katurde जीत चुके हैं, उनकी फर्स्ट प्लेसिंग आई है navi mumbai shree के अंदर। और अगर ये चीज़ कंफर्म होती है और अगर कोई भी न्यूज़ आती है इस चीज़ के रिगार्डिंग तो वो मैं आपकी तरफ पहुंचाता रहूँगा। बाकी मैं कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूँगा sagar katurde को। तो चलिए दोस्तों हम लोग अपनी अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। और तो हमारी अगली खबर आ रही है हमारी arnold classic से रिलेटेड। और दोस्तों हमारी arnold classic से ये खबर आ रही है कि Cedric Mcmillan बाहर हो चुके हैं और वो कम्पीट करने वाले थे इस बारी arnold classic के मेंस ओपन बॉडी बिल्डिंग के अंदर, पर वो बाहर हो चुके हैं। और रीज़न ये बताया जा रहा है कि उनको कोई हेल्थ और मेडिकेशन रीज़न था, इस कारण से वो बाहर हो चुके हैं। और जहाँ तक मुझे लगता है दोस्तों कि उनकी जो फिजिक थी वो प्राइम टाइम जो था उनकी फिजिक का, वो 2016-15 जो 2017 वाला टाइम था जिसके अंदर कि वो arnold classic जीते थे, वो उनका प्राइम टाइम था। उसके बाद दोस्तों जो Cedric की फिजिक थी वो ख़राब होती गई। जैसे कि आप लोग जानते हो कि उनकी वेस्ट लाइन जो थी वो बड़ी होती गई और उनकी लेग्स का साइज जो है वो और ज़्यादा छोटा होता गया। तो इम्प्रूवमेंट्स करना किसी भी बॉडी बिल्डर के लिए जब एज ज़्यादा होती रहती है तो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता रहता है। और अगर मैं अपडेटेड लिस्ट की बात करूँ तो आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो कि कौन से बॉडी बिल्डर बाहर हो चुके हैं और कौन से बॉडी बिल्डर खेलने वाले हैं arnold classic. तो चलिए दोस्तों हम लोग अपनी अगली अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। और अगली अपडेट दोस्तों हमारी आ रही है क्लासिक फिजिक की डिवीजन से, जिनका नाम है टेरेस रुफन। और टेरेस रुफन ने दोस्तों हमारे साथ अपनी physique update, current physique update share करी है। और current physique की बात करूं तो दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा सिमिलर अपडेट्स पोस्ट कर रहे हैं जैसे कि उन्होंने प्रीवियस अपडेट्स मैंने आपके साथ शेयर करी थी। तो लग ही रहा है कि वो रेडी हो चुके हैं। बाकी अब मुकाबला करना पड़ेगा उनको ब्रियन एंसली और ड्रेमोन डीन और जितने भी बड़े बड़े बॉडी बिल्डर्स कंपीट करने वाले हैं क्लासिक फिजिक डिवीजन के। और जितनी भी अपडेट्स आती हैं दोस्तों आपको इसी चैनल पर मिलती रहेगी। तो चलिए दोस्तों हमारी अगली अपडेट आ रही है Regan grimes की तरफ से। और Regan grimes ने दोस्तों अपना फुल बॉडी शॉट जो पूरा फिजिक अपडेट होती है फाइनली हम सभी लोगों को शो कर दिया है। जैसे कि लास्ट वीक हमको ब्रेट विल्किंस ने शो करी थी, इस हफ्ते हमको Regan grimes ने शो कर दिया है।
और दोस्तों आप लोग देख सकते हो कि Regan grimes इस टाइम पे कैसे लग रहे हैं, उनकी करंट शेप कैसी लग रही है फिजिक की और करंट कंडीशनिंग कैसी लग रही है। और मैं दावा करके कह सकता हूँ कि मीलोज एकदम बढ़िया तरीके से Regan grimes को तैयार करके भेजेंगे arnold classic के अंदर, because वो एक काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड कोच हैं और वो कैसा परफॉर्म करते हैं स्टेज पे ये तो हमको आगे जाके ही पता लगेगा। तो चलिए दोस्तों हम लोग अपनी अगली अपडेट की तरफ बढ़ते हैं जो कि आ रही है एक ऐसे बॉडी बिल्डर की तरफ से जो कि शायद आप लोग नहीं जानते होंगे क्योंकि ये काफ़ी पुराने बॉडी बिल्डर माने जाते हैं दोस्तों, और मैं उम्मीद करता हूँ कि मैं इनका नाम ठीक से प्रोनाउंस कर रहा हूँ। तो दोस्तों इनका नाम है hidetada yamagishi, जो कि एक जापानीज़ बॉडी बिल्डर हैं और ये 2010-2011 के टाइम पे कम्पीट करा करते थे मिस्टर ओलंपिया के अंदर। और दोस्तों इनकी तरफ से ये अपडेट आ रही है कि ये रिटायरमेंट ले चुके हैं बॉडी बिल्डिंग से, यानी कि अब ये कॉम्पिटिटिव बॉडी बिल्डिंग नहीं करा करेंगे। और दोस्तों ये रिटायरमेंट ले चुके हैं और ये 212 के अंदर भी कम्पीट कर चुके थे और I believe ये ओपन बॉडी बिल्डिंग के अंदर भी कम्पीट करा करते थे। और ये 17 साल दे चुके अपनी लाइफ के body building, competitive body building को, और अब कह रहे हैं कि अब मैं अलविदा कहना चाहता हूँ कॉम्पिटिटिव बॉडी बिल्डिंग को। और बाकी अगर मैं इनके लास्ट शो की बात करूं तो 2020 के अंदर इनका लास्ट शो था। तो चलिए दोस्तों हम लोग अपनी अगली अपडेट की तरफ बढ़ते हैं जो कि आ रही है junaid kaliwala की तरफ से। और junaid kaliwala के पास अब सिर्फ 5 हफ्ते रह चुके हैं Thailand pro show के लिए। और आप लोग दोस्तों इस फोटो के अंदर उनकी करंट फिजिक अपडेट देख सकते हो कि वो इस टाइम पे कैसे लग रहे हैं और इस टाइम पे उनकी फिजिक कैसी लग रही है। और बाकी दोस्तों आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बता सकते हो कि आपको junaid kaliwala की फिजिक कैसी लग रही है। और बाकी उनकी जितनी भी अपडेट्स आती हैं लीडिंग टू Thailand pro, उनके जो भी उनकी फिजिक अपडेट्स होती हैं और जब उनका प्रो शो होगा तो उसकी अपडेट सारी आपको इसी चैनल पे मिलती रहेगी। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को बहुत बड़ा लाइक they दीजिए और सब्सक्राइब करिए भारत का बेस्ट बॉडी बिल्डिंग चैनल। तो दोस्तों मैं आप सभी लोगों को मिलता हूं अगली वीडियो के साथ, और भी बॉडी बिल्डिंग से रिलेटेड जितनी भी खबरें आती हैं, जितनी भी न्यूज़ आती है, आपको इसी चैनल पे मिलती रहेगी। एंड वंस अगेन दोस्तों thank you guys, आप लोग सपोर्ट दिखाते हो और मैं आप सभी लोगों को मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Till then take care and bye.